नमस्कार मैं हूं दिवाकर आप देख रहे हैं जेनाई नूज 315 बोर्ट दो जिन्दा कार्टूस एक खोखा कार्टूस बरामत किया गया आईए देखते हैं गौरोफ पांडे की एक रिपोर्ट सप्टाय सिकंबर को सपया गोटिया में जो फायरिंग हुई थी उस पर जो है तत्पाल सुचना मिलते ही मैं छेत्रा दिकारी प्रभारी निरिच्षक पोतवाली पर इद्पूत सब खाने का समस्त और्स हम लोग नौ पार करके गए घटनास्तर पर मुगायना करने के उप्रान थी स्रीमान एसस्पी मोहदे और स्रीमान एस्पी आरे मोहदे के नरदेसों के करम में और मेरे नेत्रत्त में और पोतवाली प्रभारी मेरे च्षक प्रायाजे टीम प्रभारी इनके द्वारा जो है मुदविशों के करम में चार और अभ्यूक गिरफ्टार होने हैं जिनसे असलहा की बरामदगी की गई है इसमें से अभ्यूक आकास सिंग के पास से एक अदब तमंचा बरामद हुआ है अमर परताप सिंग के पास से एक यसपी वील गंद बरामद हुई है और सिंग के पास से एक यसपी वील गंद बरामद हुई है अदाम निवास से कोई वरामद गी नहीं है अन्य जो अभी तीन अभ्यूत गंद को बताये गए हैं उनके पास एक फोका और जिन्दा कार्टूस भी वरामद हुआ है और अब इस अभ्योग में शेश अभ्यूत गड़ की संख्या बहुत ही कम है और शीगरी ही दविश देकर के उनकी भी गिरफ्तारी कर दी जाएगी गिरफ्तारी के बाद आरुप पत्रदा की दोने बार उनके मिलुद बेंगश्टर एक्ट की कारवाई भी अमल में लाई जा रही है और इस घटना से जो इस घटना के संबंद में पुलिस द्वारा जो है राश्टी सुरच्छा कानून एक्ट के तहद भी अलग से प्रस्टाव तयार कर पेशिक किया जा रहा है